सत श्री अकाल, नमस्कार हमारे सभी किसान भाइयों को। मैं शमशेर सिंह विरक, आप लोग बने हुए हैं फार्मिंग ज्ञान चैनल के साथ। किसान भाइयों, आज हम आपको दिखाने वाले हैं पेड़ी और पौधे गन्ने की जो हम कल्टीवेटर यंत्रों से जुताई करते हैं। तो दो मैं आप लोगों को स्पेशल गन्ना जुताई कल्टीवेटर दिखाने वाला हूँ, जो बहुत ही सफल हैं गन्ना जुताई के लिए। तो बने रहिए इस वीडियो के साथ, शुरू से अंत तक वीडियो को देखिएगा। अगर अच्छी जानकारी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। और जो किसान भाई हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके और पास वाली घंटी को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे खेती बाड़ी संबंधित जानकारियाँ के वीडियो आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो किसान भाइयों, धान की खेती अगर आप करते हैं और उन्नत किस्मों के बारे में जानकारी चाहते हैं और नर्सरी अच्छे से कैसे तैयार की जाए तो हमारे आई बटन पे जाके वो वीडियो ज़रूर देख सकते हैं। और भी गन्ने के मैंने स्पेशल वीडियो अपलोड किए हुए हैं गन्ने की ग्रोथ और टिल्लिंग बढ़ाने के लिए, वह भी वीडियो आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं। तो किसान भाइयों, चलिए अब बात करते हैं। किसान भाइयों, जैसे कि गन्ने की निराई और गुड़ाई और जुताई हमारी एक मददगार होती है गन्ने की उपज बढ़ाने के लिए। तो इस समय बहुत ही सही समय चल रहा है किसान भाइयों गन्ने की जुताई करने के लिए कल्टीवेटर से। लेकिन विशेष थोड़ा ध्यान रखना है किसान भाइयों, गन्ने की जुताई करते समय आप धूप में करें, यानी दोपहर में करें जब अच्छी धूप लगी हो, जिससे हमारे खरपतवार जो हैं बहुत जल्दी सूखते हैं। और किसान भाइयों, गन्ने की कल्टीवेटर से जुताई करते समय तत्काल सिंचाई न करें, जिससे हमारे जो खरपतवार होंगे वो फिर से जर्मिनेशन जनरेट कर लेंगे और सूखने नहीं पाएंगे। तो सिंचाई जो है किसान भाई, जुताई करने के बाद आठ या दस दिन के बाद सिंचाई करें, जो कि बहुत अच्छे तरीके से हमारे खरपतवार जब सूख जाएं। तो ये तो रही सावधानियां किसान भाइयों। अगर हम गन्ने की अच्छी से जुताई कल्टीवेटर से करते हैं तो जो हमारी मिट्टी होती है किसान भाइयों, वो बहुत ही अच्छे तरीके से नरम हो जाती है, भुरभुरी हो जाती है। जो जड़ें हमारी विकसित, जो रूट जड़ों का होता है वो बहुत ही जल्दी विकसित होती हैं और टिर्लिंग ज़्यादा करता है गन्ना। मिट्टी टाइट और हार्ड होने से खेत किसान भाइयों गन्ना टिर्लिंग और ग्रोथ नहीं कर पाता है, यह विशेष किसान भाई ध्यान रखें। और किसान भाइयों, अब हम आपको दिखाते हैं गन्ने के स्पेशल दो कल्टीवेटर जो कि हम लाइनों में एडजस्टमेंट करके बहुत अच्छे तरीके से चला सकते हैं, जो कि गन्ने का नुकसान भी नहीं होगा और गन्ना उखड़ेगा भी नहीं। पहले नंबर पे जो मैं आप लोगों को कल्टीवेटर किसान भाइयों दिखाने जा रहा हूँ, ये एक पोर्शन में पाँच फाले लगे हुए हैं। टोटल इसके अंदर पंद्रह फाले लगे हैं जो तीन लाइनों में चलते हैं। किसान भाइयों, अगर लाइन की दूरी हम रखें दो फीट से लेके ये किसान भाइयों तीन से साढ़े तीन फीट तक हम लाइन से लाइन की दूरी अगर है गन्ने की तो भी हम अच्छे तरीके से जुताई कर सकते हैं।
आप देख सकते हैं जो हैंडल लगे हुए हैं, यहाँ से हम इसको एडजस्टमेंट कर सकते हैं। जितनी हमारी लाइन की अंदर की दूरी है उसको हम तय करके सेटलमेंट करके और अच्छे से जुताई कर सकते हैं। तो किसान भाइयों, यह कल्टीवेटर बहुत ही अच्छा कल्टीवेटर है जो कि गन्ने की जुताई बहुत ही बेहतर तरीके से करता है। देख सकते हैं किसान भाइयों, इस तरीके से हम एडजस्टमेंट कर सकते हैं। जितनी हमारी लाइन की दूरी है, ये देख सकते हैं इसकी ऊंचाई भी काफ़ी बनाई गई है और एक पोर्शन में पाँच फाले लगे हुए हैं, टोटल पंद्रह फाले हैं एक कल्टीवेटर में। इसकी जो हाइट की बात करें किसान भाइयों, काफ़ी हाइट है। अगर गन्ना हमारा लंबा ऊंचा भी होता है तो गन्ना टूटता नहीं है, नीचे से आसानी से निकल जाता है। तो किसान भाइयों, यहाँ से हम देख सकते हैं ये काफ़ी इसका मजबूत बनाया गया है, जो कि हम पेड़ी गन्ने की भी अच्छे से जुताई किसान भाइयों कर सकते हैं और खरपतवारों को भी नष्ट कर सकते हैं। यहाँ से आप इस हैंडल द्वारा आपको यहाँ से लाइनमेंट बनानी है जितनी आपकी दूरी है। तो किसान भाइयों, ये जो पहले नंबर का आपको कल्टीवेटर मैंने दिखाया है, ऊपर जो ये नट होल दिए गए हैं, पहले आप लाइनों में एडजस्ट कर लें जितनी भी आपकी लाइनों की दूरी है, तीन फीट चार फीट जितनी भी दूरी रखी हुई है। कुछ किसान भाई ट्रेंच मेथड से भी गन्ने की बुआई करते हैं तो उसमें भी सफल है। अब बात करते हैं दूसरे नंबर कल्टीवेटर की, जो कि एक पोर्शन में तीन फाले हैं और टोटल इसके अंदर नौ फाले लगे हुए हैं, जो कि अलग-अलग तीन लाइनों में इसकी जुताई करते हैं। तो किसान भाइयों, इसके अंदर आप जो होल लगे हुए हैं ऊपर उसी से एडजस्टमेंट कर सकते हैं, बाकी इसमें नहीं दिया गया है। तो किसान भाइयों, ये दोनों सफल कल्टीवेटर हैं। अगर गन्ने की जुताई अच्छे तरीके से करते हैं तो बहुत ही अच्छी उपज भी प्राप्त होती है, लेबर का भी एक्स्ट्रा खर्च जो है वो भी बचत होता है। सभी ट्रैक्टरों से बड़ी आसानी के साथ चलाए जा सकते हैं और किसान भाइयों देख सकते हैं गन्ने की जुताई बहुत बेहतर करता है। तो किसान भाइयों, मेरी जानकारी और वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक और शेयर किसान हित में ज़रूर करें। अगले आने वाले वीडियो किसान भाइयों हमारे चैनल पर गन्ने की ग्रोथ और टिरलिंग कैसे ज़्यादा बढ़ाई जा सके, गन्ने से उपज को भी ज़्यादा से ज़्यादा कैसे लिया जा सके, तो हमारे आने वाले चैनल पर किसान भाइयों वह वीडियो आप लोग ज़रूर देखें। अगर गन्ने की खेती करते हैं तो किसान भाइयों गन्ने में निरंतर सिंचाई करते रहें। जितनी हम सिंचाई किसान भाइयों करेंगे, नमी को बनाए रखेंगे, उतना ही गन्ने के किल्ले और ग्रोथ अच्छी होगी। तो आज के लिए इतना था किसान भाइयों, नई जानकारी के साथ बहुत जल्द इसी चैनल पर मिलेंगे। तब तक सभी किसान भाइयों को धन्यवाद।